इसी खबर आ रही है कि सब्बा प्रमुक अखलेश चाड़ों के चाचा सुपाल यादो इन दूनों उनसे खपा चल रहे हैं इस वीच एक और बड़ी खबर यह है कि सुपाल यादों ने सीम योगी सो मुलकात की है यह मुलकात सीम आवास पर हुई है सुत्रों की माने तो यह मुलकात करीब 20 मेट तक चले वहीं सुपाल के जाने के तुरंट बाद सीम से मिलने के लिए सुतैन देव सिंग भी पहुँचे बता दे कि बद्वार को इस सुपाल यादों ने विधान सभा के सदस्री की सपत ले इसके बाद जब उनसे भारते जनता पार्टी के साथ जाने को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि फिलहाल मैंने सदन के सदस्री के तौर पर सपत ले ली है इससे जादे मुझे फिलहाल कुछ नहीं कहना है कयास लगाया जारे एक सपाल यादो और अखिलेश चादों के बीच इन दिनों सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है चाचा भतीजे के बीच की ये ख़वरे उजदिन सामने आई जब समझादी पार्टी के बिधायक दल के बैठक हुई थी सपा ने सपाल को बिधायक दल के अथन में हर कदम उठाए यहां तक ही अपनी पार्टी को कुर्बान कर खुद भी साइकल चिन से चुनाओ लड़े अपनी पार्टी की निताओ को टिकट दिलाने के लिए जो सूची अखलेश को दी उसमें से एक भी टिकट नहीं दिया गया इन सब मामलों में भी सुपाल नराज चल रहे थे